हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम बात करें एक बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है UP PCS pre exam को लेकर, UP PCS 2024 के एग्ज़ाम के बारे में डिटेल में बात करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel से मिलती रहे। एक बात मैं पूरे तरीके से आपको क्लियर कर देता हूं कि इस चैनल के माध्यम से दी गई जानकारी आप सभी के लिए हमेशा से सटीक और सही निकलती है। वो बात अलग है कि हर जानकारी के बाद एक परीक्षा शुरू हो जाती है, क्योंकि आपको जानकारी हम पहले ही दे देते हैं जो आपको कुछ दिनों के बाद या कुछ घंटों के बाद मिलती है। लेकिन मुद्दे की और महत्वपूर्ण बात मैंने आप सभी को पहले ही बताई थी कि UP PCS 2024 जो प्री एग्ज़ाम है वो आयोजित नहीं होगा। लेकिन ऐसे में बहुत सारे अभ्यर्थियों के सवाल भी थे कि अगर पीसीएस प्री को लेकर एडमिट कार्ड आ गए तो क्या होगा, तो इसके बारे में भी जानकारी मिल गई है कि UP पीसीएस प्री के जो एडमिट कार्ड हैं वो नहीं जारी होने वाले हैं, क्योंकि इसकी जो परीक्षा है उसमें बदलाव किया जा रहा है और जो 17 तारीख को परीक्षा होने जा रही थी उसमें कुछ बदलाव हैं। इसके बारे में ऑफिशियल नोटिफिकेशन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से आप सभी के सामने कुछ ही समय के बाद आ सकता है, आज या कल में। लेकिन ये पूरे तरीके से क्लियर है कि अब इस परीक्षा की होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है, जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक। बाकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप सभी के सामने कभी भी जारी हो जाएगा और इस बात की पुष्टि के लिए उस समय वीडियो बनाकर मैं आपको जानकारी भी दे दूंगा। जो अभ्यर्थी पूछ रहे थे कि अगर एडमिट कार्ड आ गए तो क्या, तो मैं उनको बता देता हूं कि एडमिट कार्ड अभी नहीं जारी होने वाले हैं, क्योंकि यूपीपीएससी के अंदर आर ओ ए आर ओ की बात से बहुत सारी उथल-पुथल हुई है, जिसको कहीं ना कहीं संभालने की कोशिश अब की जा रही है। Thank you for watching this video.